तो आज का अपना टाइटल है समस्पेशल केंड ओफ मेट्रिक्स और दूसरा जो टाइटल होगा वो होगा रैंक ओफ दे मैट्रिक्स रैंक ओफ दे मेट्रिक्स में काफ़ी ज्यादा स्टुरेंट्स को प्रॉब्लम रहती है वो बोलते हैं समझे नहीं आता सा तो मैं समझा दूँगा अच्छे से जो जो काम की चीज़ है बस उसी पर बात करेंगे पूरा पूरा अच्छे से समझाएगा और देखो यह समस्पेशल केंड ओफ मैट्रिक्स मैंने यहां पर लिखे हुए हैं अब यह जो है ना यह कभी-कभी कोशन में एक्जाम में आपसे डारेक्ट पूछे जाएंगे सीदे ही के निल-point matrices क्या होती है हारमीशन matrices में क्या होता है इन पर बेस्ट कोशन आने के चांस अचाइप रियर होते हैं कभी-कभी वह यूज हो जाती है कि ओर्थोकोण मैट्रिक्षेस में क्या होता है तो आपको नाम याद रखना जरूरी है देखो डेश्टी से आपको यह सारे के सारे जो भी टाइप ओफ मैट्रिसेस रही आपको याद होने चाहिए और मैने मैट्रिसेस का भी DPP upload कर दिया है community tab में जाओ practice papers में जाओ download करो DPP जो है अपना practice paper जो है matrices का डाउड और solve करो कोई कोशन नहीं आता है तो solution भी है साथ में solution में देख लेना जब तक practice नहीं करोगे तब तक improvement नहीं होगा जैसा अपन हर lecture में बोलते हुए आते हैं चलो आज की lecture में क्या है अपने पास और देखो जो दो टाइटल है न अपना एक तो था अपने पास rank of the matrix और अपने जो लास्ट लेक्चर में पढ़ा था characteristic equation of a matrix अब यह जो दोनों है न यह engineering mathematics के पार्ट है MSC BAC अगरा में ज्यादा आता है mathematics में अपना जो competition में यूज होने वाला है न बस अपन उसी पर बात करेंगे ज्यादा उस पर बात नहीं करेंगे जैसे जो characteristic equation है न वो भी J.E.Main में काफी बहुत सारे teachers बताते नहीं है बट मैंने आपको बताया है अब देखो जो characteristic equation है न वो किसी भी matrices का inverse निकालने के लिए बहुत ज़्यादा useful होती है जैसा अपने लास लेक्चर में एक दो question भी solve किये थे तो इंवर्स निकालना उससे काफी असान होता है तो याद रखना वैसे भी आपको ज़्यादा कुछ याद रखना नहीं है उसमें characteristic equation होती क्या है ए माइनस लेमड़ा एककोस टू जीरो का determinant एकोस टू जीरो बस इतनी सी ही थी और कुछ नहीं था तो देखो आज कि लेक्षर में पहली क्या है और्टाइस और्टाइस को oh perfect फॉनी चाहिए दो आइडेंटिटी मेट्रिक्स तो उसको अपन क्या वो लेंगे और्टोगोनल मेट्रिक्स या फिर एका ट्रांस्पोस इकोस टू ए इन्वर्स है ना ये भी दोनों का मतलब एकी तो है ये अपनी एक्स्प्लिनेशन विंडो रेंगहे ना समझने के लिए धर देखना मैंने के लिखा हुआ है एका ट्रांस्पोस इकोस टू ए इन्वर्स तो ए इन्वर्स को मैं क्या लिख दूंगा ए का इकлять लिखो बीकुस्टी इसको इदर multiply करो तो A into A का transpose equals to 1 तो वहीं पर आ जाओगे आप identity matrix पर कुछ अलग बात नहीं लिखी भी दोनों का मतलब A की है याद क्या रखना है सरी यहाँ पर यहाँ पर यह याद रखो क्या बोला A into A का transpose equals to I मैं दोन दरफ डिटर्मेंट ले लिए क्यों नहीं ले सकता हूं मैंसा इदर भी डिटर्मेंट लगाया है इदर भी डिटर्मेंट लगाया डिटर्मेंट दो matrices का multiply में हो तो आप उसको अलगलग कर सकते हो तो A का determinant into A के transpose का determinant I का determinant 1 होता है सभी को पता है किसी भी identity matrices का जो डिटर्मेंट की value होगी न हो कितनी होती है 1 अब A का transpose और A के transpose का determinant दोनों तो सेम ही होते है है ना यहाँ पर A कोस्टू A के transpose का determinant दोनों की value सेम होती है अपने property में पढ़ा हुआ है तो यहाँ पर exactly है क्या यहाँ पर exactly है A के determinant का square इकोस्टू 1 मतलब A का determinant कितना हुआ प्लस माइनस 1 तो अगर कोई ऐसी matrix है है ना मतलब अपने पास दूसरा point square और तीसरा point एक और क्या हो जाएगा A का determinant कितना हैगा प्लस माइनस 1 तो अगर कोई ऐसी matrices है या फिर ऐसी है तो भी आप उसको क्या बोलोगे orthogonal matrices ठीक है तो समझ आया orthogonal में होता क्या है A into A का transpose equals to 1 या फिर A के determinant की value plus minus 1 आती है square matrices का part है तो धियान रखना कभी-कभी किसी-किसी question में use भी हो सकती है orthogonal matrices होती क्या है तो आपको बस इतना सा धियान रखना है इसके बारे में और कुछ नहीं कभी किसी question में आएगी तो अपन solve करेंगे अभी आगे next है add important matrices है add important matrices में क्या है A square equals to A तो कोई भी matrices है उसका square अगर उसी के equal हो रहा है तो उसको अपन क्या बोलेंगे add important उसको अपन क्या बोलते है square matrices भी बोलते है आप देखो example के लिए इसर example बताओ समझ नहीं आया तो example के लिए आप कोई भी identity matrix लिख लो किसी भी identity matrix का square क्या होगा identity matrix ही आती है जैसे मैंने क्या लिखा I2 लिखा 1001 अगर आप ये example है पहला दूसरा example क्या है 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2 1 upon 2 तो मैंने इन दोनों को ये मैं identity को multiply करोगे तो identity ही आएगी है ना तो यहाँ पर तो possible आपको पता है इसका एपन multiply करके देखते हैं तो 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2 ठीक है 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2 A into A कर रहे है A square तो अगेन क्या आना चाहिए A आना चाहिए result में तो देखो कितना आता है 1 upon 2 into 1 upon 2 1 upon 4 plus A into A 1 upon 4 ऐसा हो पहला row complete हुआ पहला row into दूसरा column तो 1 upon 4 plus 1 upon 4 यहीं बनेगा यहाँ पर 1 upon 4 plus 1 upon 4 1 upon 4 plus 1 upon 4 बनेगा अब 1 upon 4 plus 1 upon 4 होता कितना है 2 upon 4 मतलब 1 upon 2 मतलब exactly क्या आगे है अगेन 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2 and 1 upon 2 तो आप फिर से A पर पहुँच चुके हो तो यहाँ पर क्या हो रहा है A square equals to A हो रहा है तो अगर ऐसी कोई matrices है तो उसको पन क्या बोलेंगे It important matrix ठीक है तो यह भी खतम हुई समझ भी आ गया होगा मतलब यह box दियान रखना है A equals to I है ना इसको ही मैं प्रूफ कर देता हूँ A equals to A का inverse कहां से आया या फिर आप उसको ऐसे भी याद रख सकते हो जो अपना A square equals to I इसको पन बोलता है Involutory matrix बस यह याद रखना है और हमेशे square matrices होगी क्या है इसमें A square equals to I मैंने पूरी equation को A inverse से multiply कर दिया तो A inverse into A into A equals to A inverse into I यह कितना हो जाएगा I A equals to यह कितना हो जाएगा A inverse I A again क्या हो जाएगा A तो A equals to A inverse तो अगर A equals to A inverse है तो उसको बन क्या हो लेंगे Involutory matrix ठीक है यह भी खतम बस यह box धियान रखना है और कुछ धियान ने रखना निल पॉइंट matrix अब जो निल पॉइंट matrix होती ही न वो क्या होता है A की पावर P equals to 0 A की पावर P equals to 0 अब मतलब P की value 1,2,3,4 कुछ भी हो सकती है P belongs to क्या है यहाँ पर natural number होना चाहिए मतलब अगर कोई ऐसा है जिसे A square equals to 0 हो गया अगर A equals to 0 हो गया मतलब अगर अपनी determined matrices की value 0 आ रही है मतलब कोई ऐसी matrices है जो खुद तो non 0 है बाकि उसका square कर दोगे न अब तो क्या हो जाएगा 0 के equal हो जाएगा A cube equals to 0 हो गया A की power 4 equals to 0 हो गया ऐसा possible हो सकता है अगर element plus minus हो तो A तो 0 नहीं है बाट उसका square 0 हो गया तो A square 0 होती है क्या हो जाएगा वो हो जाएगा अपनी nil point matrix ठीक है तो ये भी धियान रखना और ये दोनों सेम नहीं है यहाँ पर A square equals to I है बाट यहाँ पर क्या होता है A की power P equals to 0 होता है P belongs to natural number में कुछ P A equals to 0 करने का मतलब क्या है मतलब वो तो क्या हो जाएगी अपनी एक 0 matrix हो जाएगी तो P equals to 1 लिखने का तो कोई sense नहीं है बाकि आप उसको भी क्या बोलोगे nil point matrices बोलोगे आप अगर वो क्या हुई अपनी एक 0 matrices होई तो बाकि A square equals to 0 A cube equals to 0 हुआ तो उसको अपन क्या बोलेंगे nil point matrix ठीक है इसके बाद आती हार्मेशियन matrix अब जो हार्मेशियन और यह जो स्क्यू हार्मेशियन है ना यह जादे important नहीं है मैं पहले ही बोल देता हूँ आपको तो अगर आपको यह याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा बाकि competition की द्रस्टी से ध्यान रखना क्योंकि देखो important तो है यह से कुछ भी आ सकता है यह थोड़ी सी special है मतलब यह category और level बारी चली जाती है इसमें मैं detail में नहीं जाओँगा अगर देखो detail में गए नहीं तो काफी time लग जाएगा अपनको बस basic ध्यान रखना है कि harmission matrices में होता क्या है तो harmission matrices में सबसे बेले देखो मैं क्या बोल रहा हूँ harmission matrices में A कॉस्टू A का transpose होता है A कॉस्टू A का transpose ठीक है यह होता है बट यहाँ पर transpose कौन सा वाला होता है conjugate वाला होता है समझे कि सर conjugate क्या होता है complex नंबर में पड़ा हुआ था है आपन ने A प्लस IOTA B का conjugate IOTA का sign change करना है A माइनस IOTA B यह होगा तो यहाँ पर conjugate आ जाता है यह मतलब complex matrices में आपन पहुंच गए हार मेशिन और skew हार मेशिन में ठीक है अब एकदम basic सी बात क्या रखनी है एक square matrices होगी यह आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो A equals to A की power H या फिर A equals to A का star मतलब यह हार मेशिन matrices हैं इसको अपन यह ऐसे भी बोलते हैं और यह A star भी बोलते हैं किसर A का power H का मतलब क्या है A की power H का मतलब है यह A के transpose का conjugate ठीक है इसका मतलब क्या है A के transpose का conjugate ठीक है तो समझ आया है क्या है तो इसमें होता क्या है A equals to A का transpose होता है मतलब A equals to A के conjugate के transpose के equal होगा वो और दूसरी भाषा में अपन इसको क्या बोल चकते हैं Aij equals to Aji का transpose तो यह समझे आपको हर्मेशन मेट्रिस दूसरी क्या है skew हर्मेशन अब skew हर्मेशन में जिसा जिसा symmetric में होता है skew symmetric में क्या आता है minus बाहर आता है तो वैसा कि यहाँ पर एक तो square matrices होना चाहिए इसमें A की power H A star equals to किसके equal होगा minus A के equal होगा Aij equals to minus Aja का बाहर लगा हुआ बाहर का मतलब क्या है यहाँ पर अपना वोई conjugate या अफ़र A के transpose का conjugate equals to कितना होगा minus A के equal होगा तो यह भी याद रखोगी तो भी चलेगा मतलब यह इन दोनों से भी आप उनको पता सल जाएगा बाकि हार्मेशेन matrices जो है न उसमें A की power H भी यूज़ होता और A का star भी यूज़ होता यह भी ध्यान रखना बाकि यह जो है यह rear case में पुछी जाएगी अगर आते भी है तो बाकि यह ध्यान रखना हार्मेशेन में होता क्या है किसी भी matrices के transpose का conjugate किसके equal होगा again matrices के equal होगा तो यह थी अपने पास हार्मेशेन और यह है अपने पास skew हार्मेशेन matrices यह भी आपको समझ आई होगी next चलते हैं अपन period of matrix अभी देखो period of matrices में क्या होगा जिससे a की power k plus 1 equals to a हो रहा है किसी भी matrices के लिए a की power k plus 1 equals to a हो रहा है तो k एक positive integer है तो minimum value of k क्या हो जाएगी वहाँ पे उसका period हो जाएगी जिससे suppose करो a square equals to a हुआ जिससे यहाँ पे a square equals to a हुआ तो यहाँ पे a square को मैं क्या लेख सकता हूँ a की power 1 plus 1 तो यहाँ पे 1 ही क्या हो जाएगा इसका period हो जाएगा तो अगर कभी पूछा जाए कि matrices का period क्या होगा तो वहाँ पे a square निकालो फिर a cube निकालो अकाल के देखना पड़ेगा कब वो सेम हो रही है सपॉस्ट कितना आ गया यह तो यहां पर प्लस तो यह कभी कभी ऊपशन में तो यह थी अपनी कुछ स्पेशल टाइप उप मेट्री इस और जो इंपोर्टेंट है मैंने वही लिखवाई यह बाकी बहुत सारी होती है सभी अपनको याद नहीं रखनी कहके याद रखनी और्थोगोनल एडिंपोर्टेंट इन्वल्यूटरी उसके बाद निल पॉइंट हार्मेशियन इसके बाद पीरियट की जरूरत नहीं है वो तो आपको एक बार में समझा जता है इसके बाद आगे चलता है इनवह इसके बाद अपना टाइटल है रैंक ओफ दे मेट्रिक्स वो डिसकस करते हैं यह देखाँ यह अपने पास हार्मेशियन और इसक्यों हार्मेशियन का ज किया एकर ट्रांस्पोस्टु कि न वो जाएगा वो इपनी पास तूड कर को इसका मैं अगर इसका मैं अगर conjugate कर दूँ, मतलब हर उस पर conjugate करना है आपको, तो A के transpose का conjugate, वो कितना हो जागा, 2 का conjugate 2 ही होगा, 2 प्लस आयोटा का conjugate, 2 माइनस आयोटा का conjugate, 2 प्लस आयोटा होगा, 4 का conjugate 4 ही होगा, इमेजनरी पार्ट है यह नहीं, इसका conjugate 2 माइनस आयोटा है, इसका conjugate 3 है, इसका conjugate आयोटा होगा, इसका conjugate 4 ही रहेगा, इसका माइनस आयोटा होगा, और इसका conjugate 1 ही रहेगा, अब क्या ये इसके equal है, equal है ना, तो ये तो बोला इसमें, समझा गई होगी भी बात, दूसरा देखो, skew symmetric skew harmation skew harmation में क्या था वहाँ पे a के transpose का conjugate equals to minus a के equal था है ना तो यहाँ पे यह a है यह कितना है अपने पास यह a है अब यहाँ पे जो अपने पास यह minus a है minus a कितना हो जाएगा minus a हो जाएगा iota minus 2 minus iota यही होगा 2 minus iota और 0 यही रहेगा ना मैंने minus से multiply कर दिया तो यही हो जाएगा minus a minus a equals to मैंने इसका transpose किया इसका transpose किया तो कितना हो जाएगा इसका transpose करूँगा मैं तो कितना होगे अपने पास यहाँ पे यह minus a आया है suppose करो यह अपने पास minus a आ गया ठीक है अभी A ये है अपने पास A के transpose कितना है A का transpose होगा minus iota 2 plus iota minus 2 plus iota और 0 ये A का transpose हुआ इसका conjugate निकालो तो इसका अगर मैंने conjugate निकाल दिया तो वो कितना आएगा minus iota का iota इसका minus 2 minus iota इसका 2 minus iota इसका conjugate 0 ही रहेगा ये हुआ conjugate अब इसकी value minus A के equal होनी चाहिए तो ये है क्या ये और ये दोनों सेम है ये दोनों सेम है देख़ो यहां पर तो ये भी proof हो गया है ना तो अगर example किसी कुछ चाहिए तो harmation और skew harmation की भी अपनने example लिख दी है अब अब भी अपन चलते हैं आगे matrix की rank पर अब देखो rank निकालने के लिए क्या है rank निकालने का सीधा सीधा सा concept है जैसे theory लिखवाने की देखो theory आपको याद रिखने की भी जरूरत नहीं है बाकी मैं एक बार बोल जरूर देता हूं लिखेंगे नहीं मैं समझाने के लिए आपको यसा ही hint में देदे दाओ थियोरी किसी वो लिखने हो तो लिख लेना rank of the matrix ठीक है जो basic competition में पूछा जाएगा अपना जेई नीट में अपन जेई में अपन उसी की बात करेंगे rank अब होती क्या है a matrix की rank r होगी a matrix have its rank r if है ना उसकी rank क्या होगी small r होगी अगर it have minimum it have minimum one non singular it have minimum one non singular determinant of order r मतलब minimum एक ऐसा determinant जरूर होना चाहिए किस order का जो आर रेंक है ना उस order का जिसकी जो नॉन जीरो मतलब determinant of a क्या हो यहां पर not equal to zero not non singular का मतलब क्या है not equals to zero और दूसरा पॉइंट क्या हुआ and all the higher order determinant और जितने भी हायर order determinant हो कि सर हायर ओडर किस से आर से ब्रेकेट में लिख दिया अपने आर से जितने ज्यादा order के हो should be singular मतलब उनका determinant क्या होना चाहिए zero होना चाहिए किसर यह बात समझ नहीं आई तो मेरे को पता है नहीं समझ आती theoretical में अगर मैं पड़ू तो मेरे को भी starting में समझ नहीं आईगी यह diagram देखो आप इदर एक matrix है एक matrix है उसका order कितना है उसका order है अपने पास थ्री फोर का है उसका order अब अबनको इसकी rank निकालने ह championship निकालने क्या है अपनको rank निकालने के लिए इसकी minor निकालने पड़ेंगे अब देखो minor minor जो होगा minor कौन सा होगा minor complexity तो होगा माइनर को भी नॉर्मल अपना 3 x 4 को देखा है कि आपने नहीं 3 x 4 को होगा है नहीं माइनर तो अपना square form में होता है तो आपने इसके order को break किया किस में break किया है यहाँ पर 3 x 3 में मैंने इसका माइनर निकाला ठीक है यहाँ पर मैंने इसका माइनर निकाला कितना हो गया 3 x 3 अब यहाँ पर यहाँ तो 2 case होंगे 2 case क्या होंगे यहाँ तो A का determinant 0 होगा या फिर A का determinant non 0 होगा अगर A का determinant non 0 हुआ ना तो यहाँ पर rank एक cost कितनी होगा उसकी 3 उसकी rank 3 हो गए अगर determinant non-zero हुआ तो अभी ये सब एक्जामपल में और अच्छे समझ आ जाएगा अभी के लिए बैसे कि देखो ये भी याद रखने की जरूरत ने ये डाइग्राम एक बार देखोगा ना आपको सब समझ में आ जाना चाहिए इसी वज़े से मैं आपके 3 के determinant में तो कितने माइनर हो सकते हैं 6 माइनर होंगे 6 क्या 9 माइनर हो सकते हैं अब जो 9 माइनर है ना वहाँ पर क्या case होगा या तो या तो determinant of A या 2 क्रोस 2 का है ना मैं यह आपर लिख रहा हूँ 2 क्रोस 2 का determinant not equals to 0 आया एसा एक भी determinant मिल गया आपको minimum 1 अगर एक भी ऐसा determinant मिल गया जिसमें 2 क्रोस 2 का determinant not equals to 0 हो तो rank equals to कितने हो जाएगी उसकी वहाँ पर 2 rank हो जाएगी कि सर अपने 2 क्रोस 2 के जितने भी 9 determinant 9 माइनर थे ना मेरे पास मैंने सारे देख ली और 9 के 9 माइनर के आया मेरे पास सभी का determinant जो है ना 2 क्रोस 2 के सारे के सारे determinant की value 0 के 0 आ गई सारे सारे determinant की value 0 आ गई तो आप क्या करेंगे तो उसकी rank कितनी हो जाएगी 1 हो जाएगी क्योंकि इसके बाद 2 क्रोस 2 से आप छोटा माइनर कितना होगा 1 का उससे छोटा माइनर कितना हो सकता है 1 अब 1 element है वो तो non 0 ही होगा ना कोई भी element की value होई है ना वो 0 नहीं होनी चाहिए है सारे के सारे element थोड़ना 0 हो सकते हैं सारे के सारे element 0 हो गए तो तो फिर उसकी rank क्या हो जाएगी not define हो जाएगी है ना या पर point लगा कि लिख लेना rank of 0 matrix is not defined उसकी कोई rank नहीं होती समझाए आपको मात क्या है देखो करना क्या है कोई भी matrices मिलेगी आपको suppose करो वह 3 cross 4 की हुई या 2 cross 3 की हुई या 3 cross 3 की हुई सबसे पहले उसका determinant निकाल के देखो अब determinant अगर वह square है तो direct possible होगा सबसे बड़ा आपको determinant निकाल के देगा वो अगर वो rectangular हुई तो rectangular को square में change करेंगे अपन जिससे अपन ने यहां पर किया और अपन क्या निकाल के दिखेंगे उसका minor की value निकाल के दिखेंगे अगर वो जो minor है non zero आता है तो वही उसकी क्या हो जाएगी अपनी rank हो जाएगी जो जितनी भी order का हुआ तो three rank हो जाएगी अगर minor की value zero आ गई तो फिर अपन को और सब minor निकालने है उसके three cross three seven two cross two बना सकते हैं अब अगर two cross two में अपन को two cross two के जो अपने यहां पर देखो एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो तो इसके कितने minor है total इसके 9 minor है two cross two में जिसे one का minor यह गया यह गया यह one का minor होगा फिर यह एक और minor है फिर यह एक और minor है फिर यह एक और minor है इस टैप से बहुत सारे 9 minor है इसमें total तो 9 में से एक भी आप प्रोस्टू का नॉन जिरो आगया तो वही उसकी क्या हो जाएगी रैंक हो जाएगी किसर अगर सारा जिरो हो गए तो फिर रैंक कितने हो जाएगी वन तो जो थियोरी है वो हो जाता है जितना उसका ओर अधना उतनी ही उसकी रैंक होती है रैंक कि स्टू रहे तो यहां पर जो रैंक है सकी वो कितनी हो जाएगी क्या है कि दूसरा कॉशन देखो दूसरा को श्रुशन क bulun डूसरत क्या है कि 7च क्या है अपने पास सब डिटर्मिन इसके नहीं हो रहा है बतलब जो अपने माइनर है ना मैक्सिमम सबसे बड़ा माइनर कितना वा थ्री क्रोस रीका यह और जो मैक्सिमम रहेंक पुछी गई ना आपके जैई में के पेपर में या जैई एडवांस की पेपर में तो देखो 3 cross 3 से ही पुछी जाएगे मेभी 3 cross 4 से वो पुछ ले but maximum chances है 3 cross 3 से ही पुछी जाएगे तो सबसे पहले तो इसका determinant find out करो तो इसका determinant कितना हो रहा है 1 into 9 4 जा 36 minus 36 minus 2 2 into 2 into यहां पर हुआ 18 minus 18 plus 3 into 6 2 जा 12 minus 12 तो यह तो 0 हो रहा है देखो determinant of a equals to 0 अब अगर determinant of a 0 आगया तो rank में अपन नहीं decide कर सकते है अब अब अपन को इसके minor find out करने पढ़ेंगे 3 cross 3 का जो matrices है उसके minor 2 cross 2 में ही निकलेंगे अब देखो अब मैं यहाँ पर 1 का minor देख रहा हूँ अब मिरे को सारे minor चेक करने पढ़ेंगे 1 का minor अलग होगा 2 का 3 का 4 का 5 का 6 सभी का अलग अलग होगा तो मेरे को total 9 minor यहाँ पर चेक करने पढ़ेंगे सबसे पहले पहला minor देखो आप 1 का तो 1 का minor कितना है 4 6 6 9 4 6 6 9 ठीक है यह हुआ 9 4 जा 36 36 तो यह 0 हो रहा है अब आपन 2 का minor देखते हैं 2 का minor कितना हो रहा है यहाँ पर 2 का minor जो होगा 2 का minor 2 यह गया तो 2 3 6 और 9 18 माइनस 18 यह भी 0 हो रहा है उसके बाद आपन 3 का minor देखते हैं 3 का minor कितना होगा यहाँ पर 2 4 3 6 2 4 3 6 यह होगा 12 मैनस 12 यह भी 0 हो रहा है उसके बाद 2 का minor again, इस वाले 2 का minor देखो, तो this, this, वो कितना हो, वो है अपने पास 2, 3, 6, 9, तो 18-18 ये भी 0 हो रहा है, इसके बाद इस 4 का minor देखो, इस 4 का minor कितना होगा, 1, 3, 3, 9, 1, 3, 3, 9, ये कितना होगा, 9-9, ये भी 0 हो रहा है, इसके बाद इस 6 का minor देखो, अब इस 6 क की माइनर कितना होगा ? यह गया, कि…? लगता 1 , 2 , 3 , 6 , 26-6 , यह भी कितना हो रहा है ? 6 0 हो रहाै, ठीक है ? 6 की बाद इस 3 का माइनर देखो, इस 3 का माइनर कितना होग यह गया, resoci, लूंचका, यह गया ? 2 3 4 6 DETERMINANT कितना हो गया ? यह 0 हो रहा है, 12-12, इस 3 की इस 6 का देखो इस 6 का कितना होगा minor ये गया ये गया 1, 2, 3, 6 वो कितना होगा 6-6, 0 हो रहा है उसके बाद इसका 9 का minor देखो सारे element का minor देखना पड़ेंगा अपन को तो वो कितना होगा 2 cross 2 का minor 1, 2, 2, 4 4-4 ये भी कितना हो रहा है 0 तो अपन ने 9 के 9 minor देख लिए सभी के determinant की value 0 आ रही है इसमें अगर 1 भी ऐसा मिल जाता ना अगर 1 भी मेरे को non 0 मिल जाता तो वही मैं इसका order क्या लिख देता इसका rank क्या लिख देता मैं यहाँ पे 2 इसका rank लिख देता बट देखो 3 क्रोस 3 में भी determinant की value 0 आई और सारे के सारे 2 क्रोस 2 में भी determinant की value के आई 0 तो यहाँ पे rank कितनी होगी rank 2 भी नहीं होगी अब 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 अनको फिर से इसको और छोटे minor में break करना पड़ेगा अब 2 क्रोस 2 से छोटा minor कितना हो जाएगा 1 1 क्रोस 1 मतलब 1 element तो 1 एक element 1 हुआ I hope आपको समझ आया है करना क्या है तीसरा example देखो तीसरा example में क्या है identity matrix है 3 क्रोस 3 order की तो यहाँ पे जो rank है वो कितनी हो जाएगी इसकी 3 जैसा मैंने बोला आपको 2 क्रोस 2 में 2 होगी 3 क्रोस 3 में 3 हो जाएगी next example देखो यह next example में क्या है a equals 2 वो है अपने पास 2 1 minus 1 0 3 minus 2 और 2 4 minus 3 यह अपने पास next है अब इसका rank find out करने के लिए सबसे पहले इसके determinant की value देखो तो a का determinant कितना हुआ 2 2 into minus का 9 और plus का 4 तो जाएट minus 1 1 into 0 और plus का 4 हो जाएगा minus 1 1 into 4 into 0 0 हुआ और minus का 3 2 जा 6 तो determinant of a की value minus 2 minus 2 और यहाँ पर minus 4 हो जाएगा और यहाँ पर plus का 6 हो गया determinant of a कितना हो गया 0 determinant of a 0 हो गया मतलब rank 3 नहीं हो सकती अब अपन को minors find out करने पड़ेंगे अब 3 cross 3 का maximum था अब इससे छोटा minor कितना होगा नजर आ रहा है ना कोई भी 90 देखो मेरे को यह वाला क्या है 90 ही नजर आ रहा है यहाँ पर मतलब किसका minor यह minus 1 का minor तो यहाँ पर 0, 3, 2 और 4 का जो minor है ना 4 0 और यह कितना होगा minus 6 तो यह 90 है तो अपने आप 2 cross 2 का मेरे को एक ऐसा minor मिल गया है जिसकी value non zero है तो यहाँ पर जो इसका order है वो कितना हो जाएगा सॉरी order नहीं rank rank हो जाएगे मेरे पास 2 समझाए आपको करना क्या है अभी भी समझ नहीं आया तो एक बार lecture वापिस से देख ले ना फिर तो I think आहीं जाना चाहिए जैसे भी एक दो example और मैं करवाँगा तो अगर किसे को इसमें भी समझ नहीं आया है तो वहाँ पर आ जाएगा जैसे next देखो क्या है एक को स्टू और row elementary row transformations हो भी होता है उससे भी अपन find out करते हैं बट वो अपन BAC और उसमें चले जाते हैं तो इतना lengthy question नहीं पूछा जाएगा अपन से जो normal पूछे जाते हैं अपन उसी पर stick करेंगे जैसे minus one minus two three minus two four minus one minus one two और seven यह अपने इसको rank बताने है अब suppose को ऐसे नहीं आता जो ए है ना अपन को ऐसे दीवी होती यह तो यह तो यह बनेगा या फिर यह तीनों बनेंगे या फिर बीच में इसको छोड़ दो एक, दो, तीन या फिर ये बनेगा या फिर ये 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 बनेगा ऐसा कुछ ना कुछ तो होगा अपनको अगर ऐसा question दिया हुआ होता ना तो अपनको 3 cross 3 में देखना पड़ता है सबसे पहले 4 cross 4 कब में तो determinant नहीं निकलेगा तो कहां से पता चलेगा अपनको 3 cross 3 के माइनर बना के देखने पड़ेंगे अगर ऐसा दे दिया तो तो generally question कैसा आने वाला है 3 cross 3 का बट अगर 4 cross 4 का आ गया तो आप 3 cross 3 के माइनर बना के देखो जितनी भी possibility हो वहाँ पे अब जो possibility है तो उसमें एक भी आपको non zero मिल गया तो उसका determinant कितना हो जाएगा उसकी rank कितनी हो जाएगी तीन वहाँ पे rank हो जाएगी अगर सारे के सारे 3 cross 3 कितना बना रहे है 0 बना रहे है determinant के value तो rank के निकालने के लिए अपनको 2 cross 2 के माइनर देखने पड़ेंगे जैसे कोशन आया है 3 cross 3 का है अब मैं इसका determinant देखता हूँ अब इसके determinant की value कितनी हो रही है determinant की value हो रही है माइनस 1 से किया मैंने 7,4,28 प्लस 2 प्लस 2, 2 इंटू माइनस का 14 माइनस का 1 प्लस 3, 3 इंटू माइनस 4 और प्लस 4 हो गया तो यह तो 0 हो गया यहाँ पर कितना होगा 30 माइनस का 30 और यह कितना होगा माइनस का 30 तो यह होगा टोटल माइनस का 60 विच इस नौट इकोस तो 0 तो एक जो 3 cross 3 का determinant है यहाँ पर उसकी value non 0 होगी तो rank कितनी हो गई इसकी 3 ठीक है तो समझे हैं आपको rank करते कैसे निकालते कैसे हैं तो यह था आपना matrices and determinant का next lecture तो आज की lecture में बस इतना ही I hope आज आपने कुछ नया सीखा होगा थैंक्स फॉर वाचिंग डू लाइक शेर और सब्सक्राइब देशनल अगर आपको lectures अच्छे लग रहे हैं तो अपने friends के साथ शेर कीजिए चैनल को grow करने में help कीजिए Thank you